मॉर्निंग दोस्तों, tech iTi में आपका स्वागत है। दोस्तों आज जो सीबीटी का एग्ज़ाम होने वाला था, यानी जिनका बैक पेपर का एग्ज़ाम होने वाला था, जो कि 25 नवंबर से होने वाला था, उसका डेट एक्सटेंड किया गया है। जी हाँ दोस्तों, उसका डेट एक्सटेंड किया गया है। चलिए हम उसका जो अभी डीजीटी के तरफ से जो नोटिस जारी हुआ है उस नोटिस को देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि यहाँ से आपको आईटीआई का फॉर्म से रिलेटेड और आईटीआई एग्जाम इंपॉर्टेंट सब यहाँ से आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो देखिए आप खुद भी ऐसे इस न्यूज़ को डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि यहाँ देख लीजिए N C V T dot M I S dot G O V इस वेबसाइट पे जाइएगा। उसके बाद ये इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे आप देखिएगा न्यूज एंड अपडेट, जो न्यूज एंड अपडेट दिया हुआ है इसमें दिया हुआ है A I T supplementary November 2022 examination for annual and semester दिया हुआ, इसको आप यहाँ से डाउनलोड करिएगा। देखिए जैसे हम डाउनलोड कर रहे हैं उसी तरह से आप डाउनलोड करिएगा। डाउनलोड करने के बाद इस तरह से पीडीएफ फाइल खुलेगा और ये पीडीएफ फाइल में आप पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन देखिए। ये जो अपडेट दिया गया है ये 18 तारीख को ही अपडेट दिया गया है। देख लीजिए ये 18 तारीख को अपडेट दिया गया है। देख लीजिए 18 को अपडेट दिया गया है। क्या दिया गया है तो चलिए पूरी तरह से देख लेते हैं detail. All India trade test यानी A I T T supplementary November 2022 CBT examination for supplementary training of annual system and semester system, यानी एनुअल सिस्टम और सेमेस्टर सिस्टम का जो एग्जाम होने वाला था उसके बारे में ये अपडेट जारी किया गया है। तो चलिए डायरेक्ट उस नोटिस पे चलते हैं। यहाँ क्या दिया गया है सो देखिए ये दिया गया है 2018, 19 एंड 20, यानी 2018, 2019, यानी 2018 सेशन का मतलब 2018 20, 19 21 और 20 22 तीनों के लिए वन ईयर कोर्स या टू ईयर कोर्स या सिक्स मंथ कोर्स, यानी या तो कोई वन ईयर का कोर्स किए हैं या तो टू ईयर का या तो सिक्स मंथ का, जिसमें इंफॉर्मेटिव असिस्ट, फॉर्मेटिव असिस्टेंट, अटेंडेंट और एग्जामिनेशन फी जिनका नहीं चढ़ा है, जैसे किन्हीं का इन्फॉर्मेटिव अथी फॉर्मेटिव असाइनमेंट जो कि होता है असाइनमेंट का नंबर जो जुटता है 200 नंबर का रहता है, वो अगर किन्हीं का नहीं चढ़ा है या तो फिर कोई अगर एग्जामिनेशन फी नहीं दिया अभी तक बचे हुए हैं जिनका एग्जाम होने वाला है, वो सब अपना करवा ले, ठीक है। उसके बाद 2021 first year of two year course, यानी एक दो साल वाला में फर्स्ट ईयर या तो फिर वन ईयर कोर्स या सिक्स मंथ कोर्स का भी वही है, उसका भी डेट मैंने दिया गया है कि आपको अगर बचा हुआ है तो जल्दी से फिर से करवा ले। कैसे ये क्या है सो देखते हैं। उसके बाद 14 से 17, जो 14 से 17 सेमेस्टर सिस्टम था, क्योंकि ये सब एनुअल सिस्टम था, ये सेमेस्टर सिस्टम है, one year course, two year course या सिक्स मंथ कोर्स, किन्हीं का सेशनल मार्क्स नहीं चढ़ा है, किन्हीं का अटेंडेंस बचा हुआ है, किन्हीं का एग्जामिनेशन फी बचा हुआ है, तो सब लोग कर ले। कब तक, कब तक वो देख लीजिए, एक बार फिर से ये डेट दिया गया है, कब तक दिया गया है देख लीजिए। सीबीटी फी करेंट, जो कि करेंट एग्जामिनेशन का उनका फी बचा हुआ है वो, प्लस पेंडिंग एग्जामिनेशन फी, जो पेंडिंग और पहले का एग्जामिनेशन फी है, दोनों फी आप जाकर के पेमेंट कर सकते हैं। कब तक, कब तक कर सकते हैं वो देख लीजिए पहले, कब तक कर सकते हैं। CBT fee payment date has been extend 20 नवंबर। जी हाँ दोस्तों, 20 नवंबर तक आप फी पेमेंट कर सकते हैं। और एक चीज़ और, जो 25 नवंबर को जो एग्जाम होने वाला था बैक पेपर का, उसका एग्जामिनेशन का डेट कहाँ ले गया है उसको देखिए। CBT examination shall started tentatively from 10 दिसंबर 2022। जी हाँ दोस्तों, आपका ये जो डेट था, इस डेट को आपको 10 दिसंबर को बढ़ा करके कर दिया गया है। और साथ में there will no future extension of CBT examination fee payment date, यानी ये दिया जा रहा है कि ये एक बार फी पेमेंट बढ़ा है, अगले बार ये फ्यूचर में डेट नहीं बढ़ेगा। यानी अभी भी लास्ट मौका आपके पास है कि जितना जल्दी हो सके आप अपना फी भी पेमेंट करा लें। और जिनका भी नंबर नहीं चढ़ा है वो जा करके अपने अपने आईटीआई से नंबर चढ़वा ले। एक चीज़ और, ये जो फी पेमेंट है ये कोई भी खुद नहीं कर सकते हैं, ये आईटीआई वाले ही करेंगे। जिनका जिनका आईटीआई है वहीं से जा करके, जिस आईटीआई से वो कर रहे हैं उसी आईटीआई से जा करके आप अपना फी पेमेंट करवा लें। साथ एक चीज़ और दिया गया है, देख लीजिए, ईडी और प्रैक्टिकल की बात किया गया है, यानी ईडी और प्रैक्टिकल का नहीं आया था अभी, और ईडी और प्रैक्टिकल का भी आ गया है। देख लीजिए, ईडी प्रैक्टिकल में भी जिनका छूटा हुआ है सो अपना जाके पेमेंट करवा लें। It is future informative, ITI start can start filling eligibility for trainee who are willing appear in practical and ED। यानी कह रहा है कि हम in future informative ITI can start filling, यानी कहने का मतलब जो सेशनल वाले इसका जो ईडी और प्रैक्टिकल का है उसका भी जल्दी से ही डेट उसका स्टार्ट किया जाएगा। देख लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है, state director of collect fee practical ED examination time table for practical ED will be issue shortly, उसका भी टाइम टेबल शॉर्टली ही इशू होगा। It may be not trainee who have already appear in March 2022 examination, no need register ED practical has result have not been declare, however such train call register call call register CBT examination list is not appear trainee will be share state director. यानी अगर कोई एग्जाम दे चुके हैं और उनका नहीं चढ़ा है तो वो कह रहा है कि स्टेट डायरेक्टर को अपना शेयर कीजिए। तो जिनका भी बचा हुआ है वो अब अपने अपने आईटीआई से मिले। देखिए 18, 19, 20, 1 ईयर कोर्स और 2 ईयर कोर्स, 2021 फर्स्ट ईयर में अगर किन्हीं का बचा हुआ है या सेकंड ईयर में है या 1 ईयर कोर्स या 6 मंथ कोर्स, उसके बाद सेमेस्टर सिस्टम वाले को 1 ईयर या 2 ईयर, जिनका भी ईडी और प्रैक्टिकल का बचा हुआ है वो भी अपने अपने आईटीआई से कंसल्ट कर ले, क्योंकि उसका भी जल्दी से ही डेट इशू होने वाला है।
तो ये थे लेटेस्ट अपडेट। और भी अपडेट बने रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ में अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लग रहा है और या तो फिर आपके कोई ग्रुप में जो दोस्त हैं उनको एग्जाम देना अभी बचा हुआ है तो आप उन्हें ये इन्फॉर्मेशन दे दें ताकि उनको ये फॉर्म जो बचा हुआ है उनको न छूटे। और एग्जाम का जो आप लोगों का है वो आपको फिर से समझ लीजिए कि कितना 5, 10, 15 दिन आपको फिर से मिल रहा है मौका तैयारी करने का, तो बढ़िया से तैयारी कर लें और इस बार अपने फाइनल जरूर कर लें, क्योंकि देख लीजिए जो 20 नवंबर को होने वाला था वो 10 दिसंबर को हो गया, सॉरी 25 नवंबर को जो होने वाला था, 25 नवंबर को जो एग्जाम होने वाला था वो आपका 10 दिसंबर हो गया है। तो 10 दिन इधर और 5 दिन इधर, 15 दिन आपको फिर से मौका मिल रहा है एक बार अपने अपने बैक पेपर को क्लियर करने का। तो जय हिंद, वंदे मातरम।